हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है find the place value of each of the following digit. ठीक है, हमें each of the following digit की करने के लिए प्लेस वैल्यू निकालनी। अब जैसे ये वंस पे, ये कितने हैं? टेंस पे, ये थाउजेंड, ये हंड्रेड पे, और ये हमारे कितने थाउजेंड। तो ईच ऑफ द फॉलोइंग देखो ये वंस होगा, वंस पे है कि नहीं है? ये पहला वाला क्या होगा? वंस। वंस का मतलब क्या होगा? तो ये सेवन इंटू वन कितना हो जाएगा? सेवन। इसकी प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगी? सेवन हो जाएगी। अगर मैं इस सिक्स को देखूँ तो ये कितने हैं? टेंस पे है। कितने पे ये? टेंस पे। इसका मतलब क्या है? सेवन इंटू टेन कितना हो जाएगा? सेवेंटी हो जाएगा इसकी वैल्यू। ठीक है, ये इसकी जो प्लेस है क्या है? हंड्रेड पे है। फोर की जो प्लेस है क्या है? हंड्रेड है। और इसकी अगर वैल्यू देखेंगे फोर इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा? फोर हंड्रेड हो जाएगा। और ऐसे इस थ्री की देखूंगा मैं, ये थाउजेंड पे, इसकी प्लेस क्या है? थाउजेंड की है। तो ये क्या हो जाएगा? थ्री इंटू वन थाउजेंड, तो कितनी हो जाएगी इसकी प्लेस वैल्यू? थ्री थाउजेंड हो गए। तो भाई ये वंस हो गया, ये टेंस पे आ गया, ये हंड्रेड पे आ गया, ये थाउजेंड पे आ गया। ओके, ऐसे हम देखेंगे ये वंस में, तो वंस की प्लेस, वंस की देखेंगे हम प्लेस वैल्यू, तो क्या हुआ? टू इंटू वन कितनी हो जाएगी? टू ही रहेगी भाई। अब मुझे इस फोर की निकालनी तो क्या है इस पर? फोर टेंस पे हमारा, फोर कहाँ है? टेंस पे। तो क्या होगी place value? Four into ten कितनी हो जाएगी? फोर्टी हो जाएगी। ये हमारा हंड्रेड पे है, ठीक है, सिक्स हमारा कितने में? हंड्रेड पे। तो क्या वैल्यू होगी? सिक्स इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा? सिक्स हंड्रेड हो जाएगा। इसकी ये प्लेस वैल्यू निकल ली। ये फाइव हमारा कितने पे? थाउजेंड पे। ओके, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? फाइव इंटू वन थाउजेंड कितना हो जाएगा? फाइव थाउजेंड हो जाएगी। ओके, ऐसे ये वंस पे है जीरो, तो जीरो की वैल्यू तो जीरो रहेगी। ये टेंस पे हमारा कितना है? सेवन है। टेंस पे हमारा कितना है? सेवन है। तो क्या आ जाएगी? सेवन इंटू टेन कितनी हो जाएगी? सेवेंटी। हंड्रेड पे हमारा कितना है? हंड्रेड पे हमारा है टू, तो टू इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा? टू हंड्रेड हमारी वैल्यू हो जाएगी। ओके, और ये थाउजेंड पे हमारा कितना है? नाइन है। थाउजेंड पे हमारा नाइन है, तो नाइन इंटू वन थाउजेंड कितना हो जाएगा? नाइन थाउजेंड हमारी इसकी वैल्यू हो जाएगी। ओके, ऐसे ये कितना आएगा? वंस पे, तो ये कितने आ जाएगी? टू इंटू वन टू। ये टेंस पे हमारा सिक्स, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? सिक्स इंटू टेन कितना हो जाएगा? सिक्सटी। ये हंड्रेड पे है, हंड्रेड पे कितना हो जाएगी? थ्री इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा? थ्री हंड्रेड। और ये हमारा कितना? थाउजेंड पे है, तो कितनी हो जाएगी हमारी? एट इंटू वन थाउजेंड कितना हो जाएगा? एट थाउजेंड। तो इस ढंग से इसकी प्लेस वैल्यू निकाल सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं।